दर्शकों, हरिओम, जय श्री राम। आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आए हैं, जिसको आप ध्यान से सुनेंगे तो आप निश्चित रूप से जीवन में महान बनेंगे। आप सभी ने आचार्य चाणक्य का नाम सुना होगा। आचार्य चाणक्य ने जो कर दिखाया, ऐसा कोई साधारण व्यक्ति नहीं कर सकता। तो उन्होंने अपने जो विचार प्रकट किए हैं, तो उन विचारों में से आज कुछ विचारों पर चर्चा करेंगे। और यकीन मानिए, यदि आप उनको अप्लाई करेंगे तो पक्का आप जीवन में बहुत कुछ सीख पाएंगे। उनका पहला विचार था कि ऋण, शत्रु और रोग को कभी छोटा नहीं समझना चाहिए। अर्थात कर्जा, जिसे हम लोन लेते हैं, जैसे कार के लोन, घर के लिए लोन, वाहन के लिए लोन। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि इन चीज़ों से जितना संभव हो सके बचना चाहिए, और यदि आपने कोई कर्ज ले लिया है उसको समय पर चुकता कर देना चाहिए, क्योंकि कई बार कर्ज के बोझ के तले दब करके इंसान बहुत ही नुकसान उठाता है। दूसरा, आचार्य चाणक्य ने बताया दुश्मनों के बारे में, शत्रु के बारे में। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि अपने दुश्मन को कोई भी छोटा नहीं समझना चाहिए। कभी कई बार हम सोच लेते हैं कि जिसके साथ हमारा कोई अनबन होती है कि इसका, इसको कोई नहीं जानता, इसका कोई जान पहचान नहीं है, इसके पास पैसे भी नहीं है, ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। परंतु कई बार ऐसा व्यक्ति ही हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या पैदा कर देता है। तो ये ध्यान देना, कभी भी अपने दुश्मन को, कभी शत्रु को छोटा नहीं समझना चाहिए। और तीसरा बताया है आचार्य चाणक्य ने रोग के बारे में कि रोग को भी कभी छोटा नहीं समझना चाहिए। जैसे जब कोई छोटी मोटी तकलीफ़ होती है तो हम लोग कई बार शुरुआत में उसको इग्नोर कर देते हैं, पर धीरे धीरे कई बार वो रोग बहुत बड़ा रूप धारण कर लेता है और कई बार तो ऐसी स्थिति भी आ जाती है कि उसका कोई इलाज भी नहीं होता और वो लाइलाज हो जाता है। उदाहरण के लिए कैंसर को ही ले लीजिए। यदि कैंसर का पहले स्टेज पर पता लग जाए तो उसका इलाज सौ प्रतिशत हो जाता है, परंतु कई बार उसका पता ही नहीं चलता और चौथी स्टेज में आने के बाद जब पता चलता है तो फिर उस समय वो लाइलाज हो जाती है। तो दर्शकों, आचार्य चाणक्य ने अपने जीवन में जो बात बताई है वो सौ प्रतिशत सत्य लगती हैं।
अगली आचार्य चाणक्य ने जो बात बताई है, उन्होंने बताया है कि आलसी मनुष्य का न तो वर्तमान का पता होता है न भविष्य का ठिकाना। अर्थात जो आदमी काम करके राजी नहीं है उसका ना तो वर्तमान सुधर सकता है और ना ही भविष्य, क्योंकि जो काम करके राजी ही नहीं है तो उसका भाग्य भी साथ नहीं देता। ऐसा व्यक्ति कहीं पर भी कामयाब नहीं हो सकता। और आचार्य चाणक्य ने तीसरे suvichar बताया है कि भाग्य भी उन्हीं का साथ देता है जो कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी अपने लक्ष्य के प्रति अडिग रहता है। बिल्कुल सच कि भाग्य घर बैठे साथ नहीं देता। भगवान कृष्ण ने भी गीता में इन कर्मों के बारे में बताया है, बार बार कर्म करो कर्म करो। अर्जुन को बार बार कहा है कि हे अर्जुन, तुम कर, कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, क्योंकि यदि कर्म का महत्व ना होता तो भगवान कृष्ण भी अर्जुन को कर्म के करने के लिए न कहते। जब अर्जुन बार बार संन्यास की बात कर रहा है तो भगवान कृष्ण को संन्यास नहीं बल्कि अपने क्रियामान कर्म करने के लिए कह रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि प्रारब्ध चाहे हमारा कितना भी अच्छा क्यों ना हो, पूर्व जन्मों के कर्म चाहे कितने अच्छे क्यों ना हो, जब तक हम इस जन्म में कुछ अच्छे कर्म नहीं करेंगे जब तक हमारा उद्धार नहीं हो सकता। तो दर्शकों, आज ये तीन suvichar आपके सामने लेके आया हूँ और मुझे लगता है कि आप इससे बहुत लाभान्वित होंगे। आगे भी और भी महान आत्माओं के, महापुरुषों के suvichar आपके सामने लेकर के आता रहूँगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।